क्या शिपुरी को मिल पाएगी सुवरों की समस्या से मुक्ती आखिर हाई कोड के आदेश के बाद भी क्यों नहीं हटाया जा रहा सुवरों को क्या आप 2014 के आदेश का अब तक नहीं पालन कैस्वाल नोटिस के बाद हो पाएगा हाई कोड के आदेश का पालन या फिर शासन प्रशासन को खाना पूर्ती कर रह जाएगा देखी क्या बोले प्रभारी मंत्री मैंक सिसोधिया ने सुवरों के मुद्दे पर देखी इस समन में विशेश साक्षातकार में क्या कहा जनहित की मुद्दो को उठाने वाले वरिष्ट अधिवक्ता संजीब बिलगयाने नमश्कार आप सभी का स्वागत है फास समाचार में आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं श्यूपरी के सीनियर एड्लोकेट संजीब जिन्होंने हमेशा जनहित श्यूपरी की जनहित मुद्दों को लेके हमेशा आवाज उठाई है और एक मुद्दा ऐसा है पी आईल सुवरों के खिलाफ इन्होंने एक पी आईल दायर की थी आईए हम जानते हैं कि वो पी आईल कब दायर की गई थी और वो एहम मुद्दा क्या है नमश्कार से नमश्कार बहुत ही अच्छी बात है आपके सबसे पहले इस में आपके समाचार को इस चैनल को थैंक्स करना चाहूंगा कि जन्ता के इस मुद्दे को उन्होंने सार्विर करने के लिए आपने ये इंट्रिव्यू आयुद किया मेरे द्वारा वर्स 2012 में एक जने त्याज क लगाई गई थी डॉक्टर राजिन गुपता जो विद्या देवी ऑस्पिटल के संचालक हैं उनके द्वारा मुसे संपर्क किया गया और बताया गया कि समस्या से वह काफी वहते थे परेशान है तो हमने मानी उच्छी नहाले में प्रटीशन फाइल की थी मेरे साथी एड नगर्पाल सीमा चेतर से कलेक्टर और जो से में पाईटि बनाय गया था वह उसको माघ समय में संबनी प्रटी बाहर करें ऑस बाहर करने के लिए अगन नर्देशत कि यह बत्लग को दे अगर को पालते हैं अगर वह उनकी मदद नहीं करते हैं उसको बाहर करने में रोक करते हैं तो उनके खलाब मतलब अन्शाथता कारवाई की जाएगी उनको टैर्मिट कर सकते हैं अब बाद में मानुचिन आहले ने एक वर्ड अंकित किया था कि अगर ये बाहर पालन करने में या करने में कुछ आदा स्परिशानी होती है तो अंत मे दिश्ट्रॉय सब्सक्राइब कर दिया जाए तो उसका निराक्राण से निकाला गया था ये कहा गया था कि नगरपाल काने फिर उसको डिश्ट्रॉय करने का ही बुद्धा पहले उठाया और उन्हें शूट आउट की एक विग्यप्ति जायत की और एक शूटर को बाहर से आइडित करके वा शूट आ उन्हें सुरु किया था सर्च ये शूट आउट की जो एक ट birlikte जारी की थी इसके बाद शूट आ शूपरी में चल हुआ था फिर तो रहन पर प्र गराइस हटा नि-ऐ गायत है तो इसके बात की फिर क्या प्रॉसेस दो अन्टिन 45 एगूड़ी लेकर 80 4 को लेकर कई यह दिश्टहंत पारिट किये गए तो जब यह शूट आउट किया गया नगरपालका की तरफ से उसके बाद यह कुछ दूनों चली और कुछ दूने के बाद यहां कि जुख सरांको अंतिम रूप से निरा कर समाब्त नी के छोड़ दिया उससे क्जिखा रूं इसी बीचे जब यह फर इनुन प्रोंट होग दिया गया दी था चब्लिए अन्च्छे जेहन के मादियरम से में जिसमें फिर सूट आउट विग्यप्टी और सूटर को अमंतरित किया गया था और उस बात को लेकर एक कोई पशुपाला के जो संस्ता थी वह अनों इस विग्यप्टी को लेकर चली गई ती और जिसके अधार पर माननी उच्छी नागा ने इस विग्यप्टी पर रोक लग देश में उन्होंने शूट आउट के अलावा और बेकल्बिक विवस्ता हैं जो सुवरों को अटाने के लिए रखी है उन विवस्ताओं को देखते हुए अगर जिला प्रशाशन माननी हुच चनायले के आदेश का उन्पालन करें उनको शूपरी सहर की नगरपाल का सीमा से स्टाबिक जाना है उसके लिए बाढ़ ही बनाई जा सकते हैं जो उनके पालक हैं उनको समझाज दिया एक उनको बहर इसताबिक कर जिस से क्या है कि सूरों से हमारा शेर मुक्त हो पाएगा बीमारी हों से मुक्त हूपाएगा आप देख रहे कि इस स्विश्ताब्स के डेल पड़ेगी तो आपके दोवारों और क्या के स्टेंड आपने मतलब लेनी की प्लैनिंग की है हमारी नायक प्रक्रिया हमेसा थीन स्थमों पर चलती है जो कानून बन जाता है उस कानून के बनने के बाद कारपाल का पालन करती है जब विद्वत पालन नहीं कर पाती तो नियायले उसमें हस्तक्षेप करके या उसकी कारवाई को करके उसमें निर्देश जारी करती है तो नगरपाल का अधनियम में स्ट्रेपन है उसमें इस स्पेस्पिक लखा हुआ है कि सुरों को नगरपाल का सीमा चेत्र में रहने ही नहीं है उनको हटाए जाना है उस हटाए जाने की विवस्ता है और जब उस 253 के अधनियम का पालन नहीं हुआ विवस्ता किसी व्यक्ति दोरा नयायले में जाके नयायक कारवाई को जारी किया तो जब नयायले ने जो दिशा निर्देश जारी किये और PIL जिसको हम बोलते जनेत आज का पब्लिक इंटरेस्ट इंटिगेशन उसमें जो भी आधेश पारिट हो जाता है वो में तो वह दिरंतर माननी नयाले की अवमान ना कर रहे हैं और जबकिस प्रिशन में इस स्पेसिबिक अंकित है आपको विदिन टाइम तू मन्स-3 मन्स में इसके आदेश का पालन करना है और करने के बाद हाई कोट की रेजिश्ट्री होती है हाई कोट के अंतरकर रेजिट करेंगे रहिष्टार ऑफिस को रहिष्टी को बताएंगे क्या किया तो यह बात सेक्ट है कि 2014 के बाद एक छड़क प्रयास तो हुआ कारगर नहीं हुआ और चड़क प्रयास हुआ उस प्रयास के लिए तो अखरी बात लिखी थी अब चुकि वर्दवान परवेश में मामी उ और मानी नाकारवाई कारवाई तो pleas ना चाहिए तो ला इड्वकेट संजीव जिनों ने वाकि में जनेत का मुद्ध उठाया है शूपरी सुवर्मुक्त होना चाहिए वाकि में सुवर्मुक्त होना चाहिए देखते आने वाले भगश्यों में शूपरी के हालात क्या होता है